Jai jinendra दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल Home sweet home एक प्यारा सा घर में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ homemade aloe Vera gel, जिसे हम घर पे आसानी से बना भी सकते हैं और लॉन्ग टर्म के लिए स्टोर भी कर सकते हैं, वो भी विदाउट Chemical. शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आपको मेरी यह वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो subscribe करना नहीं भूलिएगा और साथ में बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा, जिससे मेरी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जेल बनाने के लिए सबसे पहले हम ये aloe Vera की लीफ लेंगे, जिसमें साइड में इस तरीके के कांटे होते हैं और ये आपको मार्केट में भी इजीली अवेलेबल मिल जाती है। अब हम नाइफ़ की हेल्प से इसका जो कांटे वाला पोर्शन है इसे हम अलग कर लेंगे इस तरह से। तो देखा आपने, मैंने दोनों साइड से इसका कांटे वाला पोर्शन हटा लिया है। अब मैं इसका एक पार्ट ले रही हूँ जिसका मैं आपको जेल बनाना बताऊँगी। ये देखिए, अब हम इसका ये वाला पोर्शन भी हम नाइफ़ की हेल्प से इस तरह से अलग कर लेंगे। तो देखा आपने कितना स्मूथली अलग हो गया है। ये देखिए, हमने इसका पार्टीशन कर दिया है और ये आप जो इसमें चमकता हुआ देख रहे हैं यही हमारा जेल है। इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये हमने बाउल ले लिया है और इस लीफ पे से हम ये सारा जेल इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे। ट्रांसफ़र करने के लिए हम पहले नाइफ़ की हेल्प से छोटे-छोटे कट लगा लेंगे इस तरह से। इससे जो है हमारा जेल इजीली लीफ से अलग हो जाएगा। ये देखिए, अब हम स्पून की हेल्प से इसे अलग कर लेंगे। मैं स्पून इसलिए ले रही हूँ क्योंकि स्पून से थोड़ा इजी हो जाता है जेल को निकालना। आपको ये बात ध्यान रखनी है कि लीफ हमेशा वो लेनी है जो थोड़ी थिक हो और डार्क ग्रीन कलर की मैच्योर लीफ हो। तो आपने देखा स्पून की हेल्प से ये कितना इजीली निकल गया है। इसी तरीके से पूरी लीफ में से हम जेल को निकाल लेंगे। तो देखा आपने कितना इजीली हमारा जेल निकल के तैयार है। अब आप देख सकते हैं कि ये थोड़ा अभी गाढ़ा गाढ़ा सा है। इसकी कंसिस्टेंसी को सही करने के लिए हम इसे मिक्सर में चला लेंगे। तो ये मैंने जार लिया है और इसके अंदर इसे डाल दूंगी। मैंने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है, ये एकदम नेचुरल है, Chemical फ्री। तो देखिए, एक बार चलाते ही ये बिल्कुल लिक्विड में चेंज हो गया है। अब हम इसे प्लास्टिक के कंटेनर में ऐड कर लेंगे जिसमें भी हमें स्टोर करके रखना है। अब आप जो इसमें ये झाग देख रहे हैं ये थोड़ी देर में बैठ जाएंगे और इसे हम स्टोर करके वन वीक के लिए फ्रिज में रख सकते हैं। और अगर आप इसे ज़्यादा दिन के लिए रखना चाहते हैं तो आप इसमें विटामिन ई के कैप्सूल ऐड कर सकते हैं या फिर कैल्शियम के टैबलेट इसमें पीस कर हम ऐड कर सकते हैं।